नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल नॉलेज साथी पर। दोस्तों, हमारा आज का ये वीडियो जिस टॉपिक पर आपको जानकारी देगा उसका नाम है फाइब्रोस्कैन। दोस्तों, फाइब्रोस्कैन एक ऐसा डायग्नोस्टिक टेस्ट है जो लीवर से संबंधित प्रॉब्लम्स को डायग्नोस करने के लिए किया जाता है। दोस्तों, आज के टाइम में जबकि हर एक इंसान की लाइफ में बहुत स्ट्रेस है, इंसान का खान-पान काफ़ी बिगड़ गया है, खाने और पीने की चीज़ों की प्योरिटी में भी संदेह है, लोगों के लाइफस्टाइल में काफ़ी ऐसे चेंजेस आ गए हैं जो हेल्थ पर बुरा असर डालते हैं। ऐसे में इन सभी एस्पेक्ट्स का असर हमारी बॉडी के मेटाबॉलिज्म पर पड़ता है और धीरे-धीरे मेटाबॉलिज्म की सामान्य प्रोसेस बिगड़ जाती है। दोस्तों, मेटाबॉलिज्म की प्रोसेस मुख्य रूप से लीवर में होती है। जब बॉडी का मेटाबॉलिज्म बिगड़ने लगता है तो ये लीवर से संबंधित कई तरह की बीमारियों को जन्म देता है। ऐसे में जब पेशेंट डॉक्टर के पास जाता है तो डॉक्टर उसे कई तरह के लीवर से संबंधित टेस्ट कराने के लिए कहते हैं। इन्हीं डायग्नोस्टिक टेस्ट में से एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टेस्ट है फाइब्रोस्कैन। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको इसी टेस्ट के बारे में पूरी जानकारी देने जा रहे हैं। दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताएंगे कि फाइब्रोस्कैन टेस्ट क्या होता है, ये टेस्ट किसको कराना चाहिए, ये टेस्ट किसको नहीं कराना चाहिए, फाइब्रोस्कैन टेस्ट क्यों किया जाता है। इसके अलावा दोस्तों, हम आपको बताएंगे कि फाइब्रोस्कैन से पहले की जाने वाली तैयारियां क्या-क्या हैं, फाइब्रोस्कैन टेस्ट में क्या होता है और ये किस तरह से किया जाता है, क्या फाइब्रोस्कैन कराने में कोई खतरा है, लीवर फाइब्रोस्कैन के रिजल्ट क्या दर्शाते हैं और फाइब्रोस्कैन का रिजल्ट प्राप्त करने में कितना समय लगता है। इसके अलावा दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको ये भी बताएंगे कि फाइब्रोस्कैन टेस्ट की कीमत क्या है और आप इस टेस्ट को कहाँ करा सकते हैं। तो दोस्तों, ये सारी जानकारी हासिल करने के लिए आप लास्ट तक हमारे इस वीडियो के साथ जुड़े रहिए और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फ़ौरन हमारे यूट्यूब चैनल नॉलेज साथी को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। और आइए दोस्तों, अब शुरू करते हैं आज के टॉपिक को और जानते हैं फाइब्रोस्कैन के बारे में डिटेल में। दरअसल दोस्तों, फाइब्रोस्कैन एक अल्ट्रासाउंड टेस्ट के समान है जो लिवर इन्फेक्शन का डायग्नोसिस करने के लिए लीवर की स्टिफनेस यानी कि उसकी कठोरता को मापता है। ये एक नॉन इन्वेजिव टेस्ट है जो कि लीवर की हेल्थ को डिटरमाइन करने के लिए यूज़ किया जाता है। दोस्तों, क्योंकि ये टेस्ट लीवर की स्टिफनेस और इलास्टिसिटी को मापता है, इसलिए इस टेस्ट को अल्ट्रासाउंड इलास्टोग्राफी के नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों, फाइब्रोस्कैन एक नॉन इन्वेजिव टेस्ट है। इसका मतलब है कि इस टेस्ट में पेशेंट की बॉडी में किसी भी तरह का इक्विपमेंट या किसी भी तरह का इंस्ट्रूमेंट इंसर्ट नहीं किया जाता है।
दोस्तों, फाइब्रोस्कैन को लिवर बायोप्सी के एक ऑल्टरनेटिव के रूप में भी इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों, लिवर बायोप्सी एक ट्रेडिशनल एग्रेसिव और लीवर की बीमारियों का डायग्नोस करने का एक महंगा तरीका है, जहां टेस्ट के लिए एक सुई के माध्यम से लीवर का एक छोटा सा टुकड़ा लिया जाता है। वहीं फाइब्रोस्कैन एक नॉन इन्वेसिव और नॉन एग्रेसिव टेस्ट है जो लीवर बायोप्सी से अधिक सटीक रिजल्ट्स देता है। दोस्तों, इस टेस्ट के द्वारा डायग्नोस की गई लीवर की स्टिफनेस आपके डॉक्टर को लीवर इन्फेक्शन के स्टेज का आकलन करने में मदद करती है। ये स्कैन लीवर में मौजूद फाइब्रोसिस और लीवर में मौजूद फैट की मात्रा का मूल्यांकन करता है। दोस्तों, अब बात करते हैं कि फाइब्रोस्कैन किसको कराना चाहिए। तो दोस्तों, कुछ ऐसी समस्याएं हैं जैसे कि वीकनेस, थकान, उल्टी, वजन घटना, जॉन्डिस, पेट में दर्द और सूजन, गाढ़ा यूरिन या फिर पीले या लाल रंग के स्टूल की पासेज। दोस्तों, ये कुछ ऐसी समस्याएं हैं जो लीवर फेलियर या फिर लीवर की गंभीर बीमारियों का कारण बन सकती हैं। अगर किसी व्यक्ति को इस तरह की समस्याएं हैं तो उनका डॉक्टर उनको फाइब्रोस्कैन लेने के लिए सलाह दे सकता है। आइए दोस्तों, अब बात करते हैं कि fibroscan test किसको नहीं कराना चाहिए। तो दोस्तों, ऐसे लोग जिन्होंने कार्डियक इक्विपमेंट जैसे पेसमेकर या इंटरनल डिफिब्रिलेटर का इम्प्लांटेशन कराया है, उन्हें फाइब्रोस्कैन कराने की सलाह नहीं दी जाती है। इसके अलावा प्रेग्नेंट महिलाओं को भी ये टेस्ट कराने की सलाह नहीं दी जाती, क्योंकि दोस्तों फाइब्रोस्कैन लीवर की सूजन को मापने के लिए हाई फ्रिक्वेंसी की साउंड वेव्स का उपयोग करता है, जिससे अजन्मे बच्चे को खतरा हो सकता है। आइए दोस्तों, अब बात करते हैं कि फाइब्रोस्कैन टेस्ट क्यों किया जाता है। तो दोस्तों, अल्ट्रासाउंड फाइब्रोस्कैन बहुत से पुराने लीवर के रोगों का पता लगाने के लिए किया जाता है, जैसे कि हेपेटाइटिस बी, हेपेटाइटिस सी, शराब पीने से होने वाली लीवर की बीमारियां, non alcoholic steatohepatitis, auto immune hepatitis, haemochromatosis, Wilson's disease और लिवर सिरोसिस इत्यादि। आइए दोस्तों, अब बात करते हैं कि फाइब्रोस्कैन करने से पहले की जाने वाली तैयारियां कौन सी हैं। तो दोस्तों, इस टेस्ट के लिए कोई विशेष तैयारी की आवश्यकता नहीं होती। स्कैन से 2-3 घंटे पहले आपको किसी भी भोजन या तरल का सेवन नहीं करना चाहिए और आप किसी भी तरह की आरामदायक पोशाक पहनकर यह टेस्ट करा सकते हैं। इसके लिए गाउन पहनना ज़रूरी नहीं है। इसके अलावा दोस्तों, ये टेस्ट कराने से लगभग 2 हफ्ते पहले ही पेशेंट को शराब पीना अवॉइड कर देना चाहिए। आइए दोस्तों, अब बात करते हैं कि फाइब्रोस्कैन में क्या होता है। दरअसल दोस्तों, फाइब्रोस्कैन इलास्टोग्राफी टेक्निक का उपयोग करता है जो अल्ट्रासाउंड के समान होती है। इलास्टोग्राफी सॉफ्ट टिश्यूज़ की स्टिफनेस को मापने की एक इमेजिंग टेक्निक है।
दोस्तों, फाइब्रोस्कैन लीवर की क्लियर इमेजेस प्राप्त करने और इसकी स्टिफनेस को मापने के लिए हाई फ्रिक्वेंसी की साउंड वेव्स का उपयोग करता है। इस टेस्ट के दौरान रेडियोलॉजिस्ट आपको अपने हाथ ऊपर करके लेटने के लिए कहते हैं। इसके बाद रेडियोलॉजिस्ट उस एरिया की स्किन पर एक जेल लगाते हैं, जहां का ये जेल इसलिए लगाया जाता है दोस्तों ताकि मशीन के प्रॉब और स्किन के बीच में किसी भी तरह का फ्रिक्शन ना हो। इसके बाद रेडियोलॉजिस्ट उस एरिया पर अल्ट्रासाउंड की जांच करता है जहां लीवर होता है। ये जांच साउंड वेव्स को पैदा करती है और आपकी बॉडी के माध्यम से लीवर में पेनलेस वाइब्रेशंस भेजती है। दोस्तों, ये टेस्ट साउंड वेव का लीवर तक पहुंचने के लिए लिए गए समय को भी मापता है और लीवर की कंडीशन का मूल्यांकन करता है। मशीन से जुड़ा कंप्यूटर सारा डेटा रिकॉर्ड करता है और लीवर की एक क्लियर पिक्चर डिस्प्ले करता है। दोस्तों, लीवर की ये डिस्प्लेड पिक्चर रेडियोलॉजिस्ट को एनालिसिस और रिपोर्ट तैयार करने में मदद करती है। दोस्तों, fibroscan test को पूरा करने में आमतौर पर केवल 10 से 20 मिनट लगते हैं। दोस्तों, fibroscan test से किसी भी तरह का कोई खतरा नहीं होता है। ये टेस्ट पूरी तरह से सुरक्षित और पेनलेस होता है। इस टेस्ट को कराने में कोई भी रिस्क या फिर कोई भी कॉम्प्लिकेशन नहीं है। आइए दोस्तों, अब बात करते हैं कि liver fibroscan test से जो रिजल्ट्स मिलते हैं वो क्या दर्शाते हैं। दरअसल दोस्तों, फाइब्रोस्कैन लीवर की लाइफ और लीवर के ऊपर स्वेलिंग की डिग्री को मापता है। इसके अलावा ये लीवर की इलास्टिसिटी को भी मापता है। दोस्तों, अगर लीवर तक पहुंचने के लिए साउंड वेव्स के द्वारा लिया गया समय सामान्य से अधिक लंबा होता है तो ये इस बात को इंडिकेट करता है कि आपका लीवर एक हानिकारक स्थिति में है। ऐसी कंडीशन में आपके डॉक्टर आपको कुछ मेडिसिन्स, सर्जरी या कुछ दूसरे तरीके के टेस्ट बता सकते हैं। दोस्तों, fibroscan test के द्वारा लीवर की स्टिफनेस की रेंज किलोपास्कल में मापता है। दोस्तों, फाइब्रोस्कैन द्वारा मिले रिजल्ट की नॉर्मल रेंज 2 किलोपास्कल से 6 किलोपास्कल तक होती है। 90% से 95% हेल्दी लोगों में जिनमें लीवर की कोई बीमारी नहीं होती, उनमें लीवर स्कारिंग का मेजरमेंट 6 किलोपास्कल से कम होता है। दोस्तों, इस टेस्ट के द्वारा मिले रिजल्ट को 0 से 4 तक के फाइब्रोसिस स्कोर में एक्सप्रेस किया जाता है। यदि किसी व्यक्ति का फाइब्रोसिस स्कोर 0 से 1 है तो ये किसी भी प्रकार की स्कारिंग को नहीं दर्शाता या ये माइल्ड स्कारिंग को दर्शाता है जो कि नॉर्मल है।
वहीं अगर किसी व्यक्ति का फाइब्रोसिस स्कोर दो है तो ये मॉडरेट लीवर स्कारिंग को दर्शाता है। फाइब्रोसिस स्कोर तीन होना सीवियर लीवर स्कारिंग को दर्शाता है और फाइब्रोसिस स्कोर चार होना एडवांस लीवर स्कारिंग को दर्शाता है, जो कि लीवर सिरोसिस की एक कंडीशन होती है। आइए दोस्तों, अब बात करते हैं कि fibroscan test की कीमत क्या है। दोस्तों, अक्सर लोगों को fibroscan test की कॉस्ट के बारे में पता नहीं होता। ऐसे में वो इस टेस्ट के लिए फ़ीस के रूप में लैब्स को बहुत ज़्यादा अमाउंट पे कर देते हैं। लेकिन आपको पता होना चाहिए कि भारत में Fibro Scan Test की कीमत दो हज़ार रुपये से लेकर तीन हज़ार रुपये तक है। आइए दोस्तों, अब बात करते हैं कि आप ये टेस्ट कहाँ-कहाँ करा सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आप यूपी के रहने वाले हैं तो आप ये टेस्ट लखनऊ, कानपुर, गाज़ियाबाद, नोएडा, प्रयागराज, बरेली, आगरा, मेरठ, मुरादाबाद, वाराणसी और सीतापुर में करा सकते हैं। यूपी के और भी कई शहरों में आपको इस टेस्ट को करने के लिए डायग्नोस्टिक सेंटर्स मिल सकते हैं। वहीं अगर आप उत्तराखंड में रहते हैं तो उत्तराखंड में देहरादून, ऋषिकेश, हरिद्वार, हल्द्वानी और रुड़की में आपको इस टेस्ट के लिए डायग्नोस्टिक सेंटर्स मिल सकते हैं। दोस्तों, दिल्ली में भी आपको Fibro Scan Test के लिए बहुत से डायग्नोस्टिक सेंटर्स मिल सकते हैं। दोस्तों, S R L diagnostic, Sigma M R I and diagnostic centre और डॉक्टर लाल पैथलैब्स ऐसे डायग्नोस्टिक सेंटर्स हैं जहां पर आप फाइब्रो स्कैन करा सकते हैं। इन सेंटर्स की ब्रांचेस आपको भारत के लगभग हर शहर में मिल जाएंगी। दोस्तों, आपको फाइब्रो स्कैन कराने के लिए डायग्नोस्टिक सेंटर ढूंढने में इधर-उधर नहीं भटकना पड़ेगा, क्योंकि आप घर बैठे ही बहुत आसानी से Fibro Scan Test के लिए सेंटर्स ढूंढ सकते हैं और टेस्ट के लिए अपना अपॉइंटमेंट भी फिक्स करा सकते हैं। दोस्तों, इसके लिए कुछ ऐसे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स मौजूद हैं जो आपके लिए इस काम को बहुत आसान बना देते हैं। दोस्तों, इंटरनेट पर W W dot lab advisors dot com नाम से एक वेबसाइट है जो आपको आपके आसपास आपकी सुविधा के अनुसार Fibro Scan Test कराने के लिए सेंटर ढूंढकर टेस्ट के लिए आपका अपॉइंटमेंट फिक्स करा सकती है। आप इस वेबसाइट के साथ अपनी थोड़ी सी बेसिक डिटेल शेयर करके अपॉइंटमेंट फिक्स करा सकते हैं। तो दोस्तों, ये था हमारा आज का वीडियो जिसमें हमने आपको फाइब्रो स्कैन से जुड़ी सभी जानकारियों के बारे में बताया। I hope दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और इससे मिलने वाली इन्फॉर्मेशन आपके काफ़ी काम आ सकती है। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फ़ौरन हमारे यूट्यूब चैनल नॉलेज साथी को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। तो दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। Thank you for watching.